तो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लाए हैं प्रमुख नदियाँ व उनके उद्गम स्थल। सबसे पहले सिंधु नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, सतलुज नदी, इन तीनों ही नदियों का उद्गम स्थल हमारा मानसरोवर झील है। इसको कैसे याद रखेंगे? सिंधु शब्द से, सिंधु शब्द को हम समझेंगे साधु, ब्रह्मपुत्र शब्द को समझेंगे ब्रह्मा, सतलुज से समझेंगे लाज, सतलुज, लुज लाज, और मानसरोवर मान सम्मान। साधु और ब्रह्मा का मान सम्मान के साथ लाज होनी चाहिए। साधु और ब्रह्मा का मान सम्मान के साथ लाज होना चाहिए। दूसरी नदी है हमारी नर्मदा नदी। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक की पहाड़ी। ना मर्दा, नर्मदा यानी ना मरे, ना मुर्दा, ना मुर्दा यानी जो ना मरे, ना मरे यानी अमर, तो अमरकंटक की पहाड़ी। सोन, सोन नदी का उद्गम स्थल भी हमारी अमरकंटक की पहाड़ी है। इसको कैसे याद रखेंगे? सोन यानी सोना, अमर, सोना किसके पास होता है? अमीर के पास, तो अमीर, सोना यानी अमीर, और अमीर मतलब अमरकंटक की पहाड़ी। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है मुल्ताई। इसको कैसे याद रखेंगे? मुल्ताई की पहाड़ी, मूल ताप्ती, मूल ताप्ती यानी मुल्ताई नामक पहाड़ी ताप्ती नदी का। कोशी सप्तकोश की, इसको कैसे याद रखेंगे? सात कोश यानी सात कोश की परिक्रमा, तो सप्तकोश की। रामगंगा नैनीताल, रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है? नैनीताल से। इसको कैसे याद रखेंगे? राम तेरी गंगा मैली, मैली नैनी, राम तेरी गंगा मैली हो जाएगा नैनी, तो रामगंगा निकलती है नैनी यानी नैनीताल से। गंडक नदी नेपाल से निकलती है। गंडक यानी गेंडा, नेपाल नहीं पाल, गेंडा को मत पालो या नेपाल, तो ये हो जाएगा गंडक नदी नेपाल से। महानदी, महानदी सिवहा नामक पहाड़ी से, तो महान है शिव, महान है कौन? शिव, यानी महादेव शिव। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल नासिक के निकट त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से होता है, तो इसको कैसे याद रखेंगे? गोद नाभि, गोद किसके पास है? नाभि यानी नासिक के निकट। गोद कहाँ होती है? नाभि के पास, नाभि यानी नासिक, नासिक के निकट। कावेरी केरकारा ब्रह्मगिरी पहाड़ी, केरकारा वेरी हो गया, केरकारा क्या हो गया? हमारा वैरी हो गया, वैरी मतलब शत्रु, तो यहाँ से इसको याद रखेंगे केरकारा वेरी हो गया यानी कावेरी नदी केरकारा।
चंबल, चंबल नदी का उद्गम स्थल क्या है? जाना पाओ पहाड़ी। तो इसको कैसे याद रखेंगे? चंबल की पहाड़ी पर जाना पाओगे। किसकी पहाड़ी पर ना जा पाओगे? चंबल की पहाड़ी पर, क्योंकि चंबल नदी, चंबल के डाकू तो वहाँ पे इसलिए रहते थे कि वहाँ पर कोई नहीं जा पाता। तो चंबल की पहाड़ी पर जाना पाओगे, चंबल नदी जाना पाओ पहाड़ी से निकलती है। झेलम नदी, झेलम नदी का उद्गम स्थल क्या है? शेषनाग पहाड़ी। झेलो शेषनाग को, इसको याद रखने की तरीका है झेलो शेषनाग को। रावी और ब्यास नदी का उद्गम स्थल क्या है? रोहतांग दर्रा। इसको कैसे याद रखेंगे? रोहित, रोहितांग से बन गया रोहित। रोहित व रवि की टांग में दरार है, अतः वे दोनों बेआस हैं। क्या है इस, इसको हमें कैसे समझना है? रोहित और रवि की टांग में क्या है? दरार है। रोहित और रवि की टांग में दरार है, इसलिए वे दोनों बेआस हैं, उनके मन में कोई आस नहीं है, यानी ब्यास नदी। कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर चोटी से। तो इसको कैसे याद रखें? कृष्ण महाबलशाली थे। कृष्ण कैसे थे? महाबलशाली। तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थल क्या है हमारा? महाबलेश्वर पहाड़ी या चोटी। चिनाव नदी का उद्गम स्थल हमारा क्या है? बड़ा लाचा। चुनाव में बड़ा लाचार था। चुनाव को हम क्या समझेंगे? चुनाव, चुनाव में बड़ा लाचार था। अच्छा, लूनी नदी का उद्गम स्थल क्या है हमारी? नाग पहाड़ी। लूनी, लूनी मनी, लूनी लूनी लूनी, थोड़ा सा बोलेंगे तो हमें लूनी से एक हमारा बनेगा मणि। तो इसके लिए हमारी ट्रिक बन जाएगी मणि किसके पास होती है? नागमणि। लूनी नाग मणि, तो इससे हमारी ट्रिक बन जाएगी लूनी नदी किससे निकलती है? नागमणि से। अगली हमारी नदी है नील नदी। नील नदी विक्टोरिया झील से निकलती है। तो कटोरी, कटोरी में नील लाओ, कटोरी में क्या लाओ? नील। तो नील नदी विक्टोरिया झील से। अमेजन, अमेजन नदी किससे निकलती है? लेगो विल फेरो से। अमेजन नदी लेगो विल फेरो। अब अमेजन जब हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में क्या आता है? अमेजन वेबसाइट। तो अमेजन से सामान लेगो फिर बिल देगो। तो इसको कैसे याद रखेंगे? अमेजन का सामान लेगो और बिल फेरो। तो अमेजन का सामान लेगो और बिल फेरो।
कितनी आसान ट्रिक है हमारी। अगली हमारी नदी है हुआंगो नदी। हुआंगो नदी कहाँ में है? चीन में। और किस पर्वत से निकलती है? क्यूनलुन पर्वत से निकलती है। तो इसको कैसे? हाँ हो क्यों ना लो, हाँ हो कैसे? अमेजन का सामान लेगो, हाँ हो, हाँ हाँ हो यानी हाँ लेगो, तो क्यों ना लो, क्यों ना लो। तो हुआंगो नदी हाँ हो क्यों ना लो, क्यों ना लो। डेन्यूब नदी किससे निकलती है? ब्लैक फॉरेस्ट से। तो डेन्यूब हमारा कैसा होता है? डेन्यूब एक पक्षी का नाम है, कैसा होता है? सफ़ेद, और उसका अपोजिट होता है ब्लैक। डेन्यूब सफ़ेद, ब्लैक। बोल्गा सलडाई पहाड़, बोल्गा नदी किससे निकलती है? सलडाई पहाड़ से। तो बोलो गाओ और स्लो हो जाओ, बोलो गाओ और स्लो हो जाओ। अगली हमारी नदी है यांग तीसी नदी। अगली हमारी नदी है बोल्गा नदी। बोल्गा नदी कहाँ से निकलती है? सलडाई पहाड़ी से। तो इसको कैसे याद रखेंगे? बोलो गाओ और स्लो जाओ, बोलो गाओ और स्लो जाओ, यानी सलडाई पहाड़ी। यांग तिसी तिब्बत के पठार से। यांग सी, यांग सी यानी यंग, यंग मतलब जवान, जवानों देखो, किसको देखो? तिब्बत का पठार, जवानों देखो तिब्बत का पठार। यांगसी नदी तिब्बत के पठार से। कांगो लुआयला, कांगो नदी कहाँ से निकलती है? लुआयला के पहाड़ से। तो इसको कैसे याद है? का गोलू आयला, का गोलू आयला था या आयला। तो इस प्रकार दोस्तों ये हमारी प्रमुख नदियां एवं उनके उद्गम स्थल हैं। दोस्तों कैसा लगा ये मेरा वीडियो? कमेंट, कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि ये ट्रिकें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनको अपने दिमाग में याद रख सकें। इसकी मैं soft copy, PDF copy link में शेयर कर दूंगा, ठीक है। Thank you very much.